गुद मॉर्णिंग इस्टुडेंट्स आज का वीडियो बेस्ट है क्लासिक्स मैठ चैप्टर फर्स्ट चैप्टर का नाम है नोइंग आवर नंबर्स तो नोइंग आवर नंबर्स में सबसे पहरा टॉपिक है हमारा कंपेरिंग नंबर्स कि मतलब कि नंबर को कंपेर करना नंबर जैसे आप लोग जानते हैं कि नंबर है वन है फाइब है 7 है 24 है ये numbers है और भी numbers हो सकते हैं तो इसमें हम लोग compare कर सकते हैं इन numbers को कि इसमें कौन सा छोटा है छोटा मतलब smallest है और कौन सा बड़ा है इसमालेस नमबर और greatest number हम लोग identify कर सकते हैं इसको देख के बता सकते हैं कि ये 1 जो है वो सबसे छोटा नंबर है 24 इन नंबर में सबसे बड़ा नंबर है तो हम लोग लिख सकते हैं कि smallest नंबर इन सब में smallest नंबर कौन सा है वो है 1 है और greatest नंबर वो है 24 तो इन नंबर में सबसे छोटा नंबर है जिसको हम लोग smallest नंबर बोलते हैं वो 1 है और greatest नंबर सबसे बड़ा नंबर है 24 है और दूसरा एक्जामपल ले लेते हैं यह पहला एक्जामपल था जैसे अगर कोई नंबर दिया हो 92 है 395 है 24 है 7935 है इन नंबर में सबसे छोटा नंबर कौन सा है इन नंबर में अगर हम दिखते हैं तो सबसे छोटा नंबर आता है हमारा 24 और सबसे बड़ा नंबर है हमारा 7935 इन नंबर में इस स्माइलेस नंबर कौन सा है 24 है और ग्रेटेस नंबर क्या है 7935 है तो यह तो बहुत आसान टॉपिक था comparing numbers जो बच्चे थोड़ा बहुत पढ़े हैं वो समझ जाएंगे कि इसमें से छोटा नंबर कौन सा है अगर कोई नंबर दिया हो कई नंबर दिये हूँ इसमें सबसे छोटा नंबर क्या है सबसे बड़ा नंबर क्या है यह समझ सकते है इसी के basis पे हमारा ascending descending order आता है ascending order क्या होता descending order क्या होता यह बताया गया है वेराल फिट टॉपिक आएगा तो बता दिया जाएगा तो यह रहा आपका comparing numbers इसमें हम आपको कुछ work दे देते हैं जिसको हम homework कहते हैं आपनों गहर पी करना है इसका जो homework है आपनों को identify करना है कि 25 में 10 में 7915 में 3210 में इन में कौन सा सबसे छोटा नंबर है उसको smallest नंबर लिखेंगे इसमें कौन सा सबसे बड़ा नंबर है उसको greatest नंबर लिखेंगे पहला यह हो जाएगा दूसरा आपको करना है 8075213813510758 तो यह दो questions आपको करने है इन दोनों questions के इस तरह से लिखना है इस मारेश नंबर इस मारेश नंबर इसमें कौन सा है वो लिखना आगे और greatest number है greatest number के आगे इस तरह से लिखना है इसमें greatest number कौन सा है इन दोनों को आपको करना है तो यह topic तो सौंझ में आ क्या होगा कि एगर नंबर दिये हुए हैं इसमें smallest number कौन सा है और greatest number कौन सा है यह तो आप तो कर लेंगे ठीक है अब comparing numbers के बाद हमारा दूसरा जो topic है वो है how many numbers can you make दूसरा जो topic है how many numbers can you make कुछ numbers दिये रहेंगे उन numbers उन digits से कितने number हम लोग बदाना सकते हैं यह आपको बताना है जैसे कि हमारे पास number है एक्जाम्पल के तोर पे तू फॉर फाइब यह तीन numbers दिये गाएं है इनसे हम कितने number मना सकते हैं सबसे पहले तो टू फॉर्टी फाइब बन सकता है अधू फॉर बन सकता है फाइब फॉर टू बन सकता है एक्सेटरा एक्सेटरा लग कि जो ही हमारी number यह ऐसे बन सकते हैं यह तीन डिजिट है तीन डिजिट की जो numbers बनाने हैं यही तीन डिजिट यूज करेंगे हम लोग और यही तीन डिजिट यूज करके मलब कोई भी डिजिट हमको repeat नहीं करना है जैसे टू हम दो बार नहीं यूज कर सकते हैं तो ऐसे हमको numbers बनाने हैं कितने numbers बन जाएंगे आप लोग बना सकते हैं इसके आगे तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं तो दूसरा example हम लोग ल 375 यह numbers हैं इन digits से कितने numbers बन सकते हैं आप लोगों को बनाना है जैसे कि 3575 एक नमबर तो यह बन जाएगा फिर 5753 इसको हम लोग change कर देते हैं 6 कर देते हैं 6 ने तो confusion हो जाएगा यह इसको हम 6 कर सकते हैं ठीक है तो दो number हमने बना दिया इसके आगे जो भी बनना होगा number बनाना होगा आप लोगो बनाना है ठीक तो आप लोग यह कर लिजेगा मन्तब कि how many numbers can you make इस तरह से कितने number बन सकते ह आप लोग को बनाना है इन दोनों में आपनों को यह करना है तो कुछ कर दियें कुछ आपनों करके लाना है और भी होमवर के तोर पर और भी देते हैं इन में आप लोगो बनाना पड़ेगा कि दिया है 7503 पूरा four digit का बना है फिर एट नाइन थ्री यह दो और एक्जांपल्स हैं में लग कि होमवर के हैं आपनों को यह करके रखना है एक तो इसमें जो भी बन सकता है इसमें भी जो भी बन सकता है और यह इन से कितने numbers बन सकते हैं अलग अलग यह first number कर देते हैं और यह second इसमें ध्यान रखना है कि कोई भी डिजिट रिपीट नहीं करना है और सेम नंबर नहीं आने चाहिए और नंबर वही नहीं आने है ठीक है कितने numbers बन सकते हैं आपनों को यह बनाना है यह आपका रहा दूसरा topic दोनों में homer भी मिल गया है आपको काम करना है आगे फिर आपका रहा यह तीसरा topic करते हैं आते हैं तीसरे topic के topic के नाम है shifting of digits shifting of digits shifting of digits में यह होता है कि हम अगर दो digits को एक दूसरे से exchange कर देते हैं तो जो number आता है वह क्या आता है यह shifting of digits हैं जैसे जैसे त्री डिजिट्स हैं इस तरीके से इसमें 3 है इसमें 9 है इस 5 है इसमें अगर हम यह पहला digit है यह दूसरा है यह तीसरा है तो अगर फर्स्ट डिजिट को थर्ड डिजिट से इक्सेंज कर देते हैं फर्स्ट डिजिट के जगह पर हम लोग थर्ड डिजिट डाल देते हैं और थर्ड डिजिट की जगह पर हम लोग फर्स्ट डिजिट डाल देते हैं तो क्या निकल किया आएगा यहां पर 5 हो जाएगा यहां 9 है second तो सेम है यहां पर 3 हो जाएगा तो यह shifting of digits है तो इसमें आप लोग समझ गए होगे आसान topic है कोई बहुत टॉपिक नहीं है shifting of digits कोई भी इस तरह से question रहेगा उस तरह से आपको shift करना है तो यह रहा shifting of digits इसमें आपनों को हुमर करना है कि जैसे दिया गया है यहां पर कि तीन डिजिट दिये गये हैं यहां पर टू है सेवन है यहां पर नाइन है तो आपको इसमें जो questions करने हैं पहला कि हाल के चिफ्ट करना है ह bunun कि सिफ्ट कि ह है first कि दिजीट है है कि ते мट ऐ तो है कि अण फ्रक्रण था रड़ है तो farms कि इसमें है फइस सब फुक्राऄ पर जाका पर तदि दालना द्राइड तə जगा पर फर्स डिजिट डालना है जैसा कि इस में किया गया था आपनों को समझ में आ जाएगा इस टॉपिक से ठीक है तिये रहा आपका सेफ्टिंग आप डिजिट्स जो कोईस्चन से एक बार फिर से सुन लिए क्वेस्चन में क्या करना है कि फर्स डिजिट की जगा पर तो नंबर क्या निकल के आता है यह आपका अब आते हैं अगले टॉपिक पर जो की काफी इंपोर्टेंट भी है इसको बहुत ध्यान से समझना है इस टॉपिक को यूज आफ कॉमाज यूज आफ कमाज यह बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है क्योंकि यह जो है काफी यूज होता है हम लों को यूज करना पड़ता है इसको जब बड़े नंबर्स लिखते हैं हम लोग तो कमाज यूज करते हैं जिससे हमको कन्फुजन नहीं होता है तो यूज आफ कमाज इसमें दो टॉपिक होते हैं एक हमारा होता है इंडियन सिस्टम आफ नुमरेशन इंडियन सिस्टम आफ नुमरेशन पहले इसको समझ लेते हैं कि इंडियन सिस्टम आफ नुमरेशन होता गया है जैसा कि हम लोग शुरू से यह ही उज़ करते हैं इंडियन सिस्टेम आप इमरेशन बहुत पहले से इसको यूज़ करते हैं जैसे कोई नंबर दिया हुआ हो 14352758 यह थोड़ा सा लाज नंबर है अब इंडियन सिस्टेम आप निमरेशन में हम कामा कैसी उज़ करते हैं कामा जैसे कामा मतलब कि यह कामा कैसी उज़ करते हैं सबसे पहले हम तीन डिजिट छोड़ देते हैं तीन डिजिट के पाद कामा लगाते हैं उसके बाथ दो डीजिट छोड़ते हैं लोग कामा लगाते हैं यह हमारा होता है इंडियन सिस्टेम अपनिम्मेरेशन में हम को इसी बाते हैं कामा यूज करने का मतलब की इसके पीछे लॉजिक क्या होता है यह होता है कि जब हम कामा यूज करते हैं तो बड़े से बड़ा नंबर हम इसली जो है इसको इंटिफाई कर लेते हैं तो कन्फीजन होता है कि किस जगह पर वन्स पर है कि 10 पर है कि 100 पर है कि 10 थाउजन पर है क कि 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कि तो में लोग करते हैं वंस टेंस हंडर्ड थाउजंड टैन थाउजंड लाग टैन लाग करों तो यह करों वन करोर है तो इसको लिखते हैं कि वन करोर कि फुर्टी थ्री लाक लाग फुरी तो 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 च यह करो स्विप्टी टू थाउजन्ड सेवन हंड़ेड इस तरह से हम लोग इसको जो है वर्स में लिखते हैं आपको उनको नमबर नेम पढ़ाय गया है नमबर नेम बताया गया है याद करवाया है नमबर नेम के तुरू यह सब आप लोग लिख सकते हैं देखिए वन करों एक को 43 लैक्स 43 लैक्स 52,758 इस तरह से हम एंडियन सिस्टेम आप नुमरेशन में इसको वर्ड में हम लोग लिखते हैं ठीक है तो यह तो बताया भी गया है फिर भी इसको रिवाइश करा दिया गया है अब कुछ इसमें जो है हमर्क में आपको मिल दे देत अपने जो है गार्जन को भी दिखा दीजिएगा इसको ठीक है उमर्प में आपको करना है 42157321 दूसरा है यह फर्स था सेकेंड है 35241025 इसको लिखना है लिख देते है रिक्वार्मेंट इसमें यूज कॉमाज इंडियन सिस्टम से ही करना है यूज कॉमाज और राइट इन वर्ड्स यह रिक्वार्मेंट मादब कि जो दो आपको हुमर्प मिले हैं इन में सबसे पहले तो कामा यूज कामाज इसमें कामा यूज करना है उसके बाद राइट इन वर्ड्स इसको वर्ड्स में भी लिखना जैसे हमने लिखा ना वन करोंट 43,52,758 तो इस तरह से वर्ड्स में भी इसको यूज करना लिखना है ठीक है तो यह आपका रहा हुमर्प में आपको यह करके रखना है तो यह आपका इंडियन सिस्टेम आप नुमरेशन थोड़ा सा आप लोग इससे यूजली मतलब कि इसको जानते होंगे यह आपके लिए फैमिलियर होगा क्योंकि आकसर आप लोग सुरू से ही इसको यूज करते हैं लेकिन दूसरा जो हमारा टॉपिक है इंटरनेशन सिस्टेम आप नु इसको हम लोग देखेंगे इसमें इंटरनेशन सिस्टेम आप नुमरेशन में कुछ चीज़ें आप लोग जान लेजिए कि यह होता क्या है कि इसमें जो पढ़ने का तरीका अलग होता है कॉमा यूज करने का तरीका अलग होता है इसमें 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 इसमे इट कम्स आफ्टर एवरी थ्री डिजिट्स फ्रम दा राइट लब कि दाहिने साइट से हमेशा थ्री डिजिट्स पर हम लोग यूज करते हैं इसे कि एक इग्जांपल देख लेते हैं हम लोग कि इसमें इंटर नेसल सिस्टम आप नुमेरिशन में जैसे कोई बड़ा नंबर है इसमें हम लोग एक और कर देते हैं तो सबसे पहले इसमें हम लोग जो कामा कैसे करते हैं सबसे पहले तीन इसमें करेंगे फिर थीन करेंगे फिर थीन करेंगे बासे में अगए हम लोग сдien शिंटम नुमरेशन में सबसे पहले सब्सें 2 चोड़ते थे टीन दिजिएक के बाद लगाते थे लेकिन इसमें हमेशा तीन डिजिट के बाद ही तीन डिजिट के बाद ही जो है कॉमा यूज़ करते हैं यहाँ भी त्री डिजिट हैं यहाँ भी त्री डिजिट हैं यहाँ भी त्री डिजिट हैं तीन तीन डिजिट के अंतराल पे हम लोग कामा यूज करते हैं ये यूज आफ कामा ये समझ में क्या होगा अब देखी इसमें हम लोग जब वर्ड्स में लिखते हैं तो फिर कैसे लिखते हैं इसमें तो वर्ड्स में लिख दिये थे 1 करोड, 43,52,758 ये तो लिख दिये थे अब इसमें हम लोग जब लिखते हैं words में जो है तो कैसे लिखते हैं जैसे एक example देख लेते हैं है हमारा इसमें एक चीज़ और देख लिजिए कि इसमें दो चीज़े यूज होती है एक हमारा million यूज होता है million one million is equal to जो एक million होता है कितने बरापर होता है वह 10 लाग के यह बरापर होता है one million is equal to 10 लाग ठीक है one million is equal to हम इसको लिख सकते हैं 10 लाग ठीक है पासमें आगे एक million is equal to 10 लाग और फिर दूसरा यूज होता है कि billion one billion is equal to हम लोग इसमें जो है यूज करते हैं यह हमारा one billion होता है इसको हम लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं कि जो हमारा एक million होता है वो thousand thousand multiply कर देते हैं तो one जो हमारा million आ जाता है ठीक है one million is equal to thousand thousand और अगर हम एक million में हम कह सकते हैं कि one thousand million का one thousand million का एक जो है billion होता है हम कह सकते हैं कि one billion is equal to one thousand million इसका मतलब यह हुआ कि एक million में अगर one thousand से multiply कर देते हैं तो हमारा एक billion आ जाएगा one billion आ जाएगा ठीक है तो यह दोनों concept clear हुए कि पहला क्या है million million क्या होता है one million is equal to ten 10 लाग 10 लाग मतलब कि thousand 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 into thousand और one billion is equal to one अरब एक अरब होता है जो कि हम लोग thousand million के बराबर होता है 1000 million के बराबर जो है एक billion होता है ठीक है clear हो गया आगे बढ़ते हैं इसमें अगला topic जो है कि इसको हम लोग लिखते कैसे हैं इसको लिखने इसका लिखने का तरीका जो है इंडियन सिस्टम अम्निम्रेशन से अलग होता है जैसे हम एक example लेते हैं एक जाम्पल है एक फेब फाइब जिरो एट जिरो वन नाइन वन फाइब नाइन टू फाइब जो एट जिरो वन फाइब नाइन टू सबसे पहले हम इसमें जो है कामा यूज करते हैं गैप ठीक है कि एथ्य हम इसाग्यण फीया यहां आ गया और फिर बचा है दो ही बचा है अब इसको लोग वाट्स में कैसे लिखते हैं वर्ट्स में लिखने का क्या तरीका है इसको पहले लिखेंगे 50 million हम यह नहीं लिखते हैं कि 50 million 50 million 801 1000 500 500 है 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 ज़िए है था तक चाहिए है इसको लिखने का इसका लिखने का तरीका जो इंटरनेस्ट सिस्टम अपनिमरेशन है थोड़ा सा अलग है इसमें हम लोग लिखेंगे 50 million, 801,000, 500